Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज हम हिंदी विषय में पर्यायवाची शब्द पढ़ेंगे। पर्यायवाची शब्द वैसे तो हम बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन जिसमें भी हिंदी का पेपर होता है उसमें एक नंबर का पर्यायवाची शब्द अवश्य पूछते हैं। तो जिससे हमें एक नंबर से हमें कितने बच्चों को, कितने बच्चों से हम आगे निकल जाते हैं। तो चलिए देखते हैं पर्यायवाची शब्द किसे कहते हैं। समान अर्थ रखने वाले शब्दों को हम पर्यायवाची शब्द कहते हैं, अर्थात जिसका कोई दूसरा अर्थ ना हो, जिसका कोई दूसरा अर्थ ना हो, वे शब्द जो भिन्न भिन्न होते हैं, होने पर भी किसी एक अर्थ को स्पष्ट करते हैं, वह कौन से कहलाते हैं? वह पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं। चलिए देखते हैं कौन कौन से हैं पर्यायवाची शब्द। देखिए, अमृत। अमृत का मतलब सुधा, अमी, पीयूष, सोम, अमीय। देखिए, पीयूष, अमीय तो ये तो आसान है, लेकिन अमी ये थोड़ा टफ है, इसको ज़रूर याद करिए। और सोम, सोम का मतलब तो पता ही है, अमृत होता है। दूसरा देखते हैं अहंकार। अहंकार का धम, घमंड, दर्प, अभिमान व गर्व। देखिए, इसमें जो इम्पोर्टेंट है वो है धम्प और दर्प। इन दोनों का बहुत से बच्चे नहीं जानते होंगे, लेकिन अहंकार का मतलब भी होता है धम और दर्प। तीसरा देखते हैं अंधकार। अंधकार मतलब अंधेरा, तिमिर, तम, तमिश्र। ये तो आसान था। चौथा देखते हैं अतिथि। अतिथि मतलब क्या होता है? पाहुना, अभ्यागत, आगंतुक, मेहमान। इसमें जो इम्पोर्टेंट है आप देख लीजिए, पाहुना एक और अभ्यागत, ये दो इम्पोर्टेंट है जो पेपर में पूछे गए हैं। आँख का, आँख का तो आसानी है, इसमें बताने की ज़रूरत नहीं है। नेत्र, चक्षु, अक्षि, लोचन, दृग्य, नयन, विलोचन। आग, आग तो बहुत इंपॉर्टेंट है। आग, अनल, पावक, ज्वाला, दहन, हुतासन, धूमकेतु, जातवेद, वैश्वानर, वहिनी और सिखी। इसमें जो इम्पोर्टेंट है ये हुताशन, आप हुताशन आप लोग जरूर याद कर लीजिए, हुताशन बहुत बार पूछा गया है। अच्छा, अच्छा का शुभ, उचित, उपयुक्त। असुर का दैत्य, दानव, राक्षस, निशाचर, दनुज, रजनीचर। देखिए इसमें रजनीचर जो है और निशाचर ये दोनों इम्पोर्टेंट है। अनुपम, अनुपम क्या हो जाएगा? अनोखा, अपूर्व, अद्भुत, निराला, अनूठा, अद्वितीय, अतुल, अनन्य। ठीक है, अब अनुचर का देखते हैं। अनुचर यानी सेवक, दास, नौकर, परिचारक। अन्य, अन्य का मतलब क्या होगा? अन्य का मतलब क्या होता है? भिन्न, पृथक और दूसरा, और पर भी होता है। ठीक है।